हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करेंगे दो एमएनसी कंपनी के बारे में। तो पहला आपका एमएनसी रहने वाला है Adani Group, दूसरा आपका एमएनसी रहेगा Jindal steel. ठीक है, तो यहाँ पे टॉप टू एमएनसी के बारे में बात करेंगे, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है और कैसे अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप, ये सारे प्रोसेस बताने वाला हूँ। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो वो आप अपने रिस्क पे करिएगा, क्योंकि फिर आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो अगर आपको स्टेप बाय स्टेप समझना है तो वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा, एक बार देखना है, बार बार देखने से अच्छा है। ठीक है, तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप या लिंक्डइन ज्वाइन नहीं किया तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा रहा हूँ, जाके वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर लेना और कमेंट बॉक्स में मैं पिन भी कर दूंगा उन लिंक को, क्योंकि मैं वहां पे उन जॉब्स का अपडेट देता हूं जो कि अक्सर यूट्यूब से छूट जाती है। सारी जॉब्स का अपडेट देना बहुत जरूरी रहता है, ठीक है, और यूट्यूब पे सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं रहता है, खिचड़ी बन जाता है वहां पे। तो आप अदर प्लेटफॉर्म को जरूर से ज्वाइन करके रखें, लाइक लिंक्डइन हो गया, अपना टेलीग्राम हो गया, व्हाट्सएप ग्रुप हो गया, इन सबको ज्वाइन करके रखें। ठीक है, और अगर आपने हमारा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है कैरियर ब्लास्टर, अगर वो सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लेना। जल्दी से जल्दी वहां पे लाइव क्लास आने वाली है। तो आपके जो टॉपिक रहेंगे लाइक सिविल का कैसे रिज्यूम बनाना है, मैकेनिकल का कैसे रिज्यूम बनाना है, इलेक्ट्रिकल का कैसे रिज्यूम बनाना है, सीएसआईटी का कैसे रिज्यूम बनाना है, ठीक है, सीवी कैसे क्रिएट करना है, वो सारा सब कुछ लाइव क्लास में ही होगा। ऐसे नहीं कि मैं वीडियो अपलोड करूंगा, ऐसे नहीं होगा। आपके सामने आपके सामने आपके आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा, उसके बाद ही मैं आपके सामने ही उस सीवी को पूरा क्रिएट करके बनाऊंगा। और आपके आप बोलोगे उस पैम्पलेट पे बनाऊंगा, फ्री पैम्पलेट प्रोवाइड करूंगा, ढाई सौ प्लस आपको फ्री पैम्पलेट मिल जाएगी, टू फिफ्टी प्लस, जिसमें आप अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग उस पैम्पलेट का यूज़ करके बना सकते हैं अपने सीवी को। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी वहाँ पे, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर कर देना अपने दोस्तों में। ठीक है, तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटे वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब बात कर लेते हैं कि अपने को अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। ध्यान से देखना यहाँ पे, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा उस प्रोसेस के बारे में पूरा बता देता हूँ। बेसिकली यहाँ पे डिप्लोमा कैंडिडेट एलिजिबल रहने वाले हैं, ठीक है, कोई भी ब्रांच है एलिजिबल रहेगा। बी बी टेक वाले यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं, दोनों यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। पास आउट ईयर आपका कोई भी है 2022 तक है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, फिक्र वाली यहाँ पे कोई बात नहीं है। 2022 से पहले है या 2022 है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। पोजीशन कौन सी रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। पोजीशन आपका डीईटी का और जीईटी का पोजीशन आपका रहने वाला है। ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग और डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का आपका पोजीशन रहेगा। अच्छी अपॉर्चुनिटी, अप्लाई जरूर करिएगा। ठीक है, डिप्लोमा कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं और बी टेक दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ये पूरा मैंने आपको बता दिया।
अब बात करेंगे अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखिए Apply Link आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ। Apply Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैंने Apply Link दे रखा है और स्टेप मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। और अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं टेलीग्राम पे, तो आप टेलीग्राम चेक करेंगे, वहाँ पे भी आपका Apply Link मिल जाएगा, दोनों जगह मिल जाएगा यहाँ पे। तो आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले आप मैं आपको अडानी का बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा Jindal स्टील का कैसे अप्लाई करना है उस प्रोसेस के बारे में। यहाँ पे आपको अडानी लिख देना है, साइड में आपको सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है, Adani Group पे चले जाना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे एक न्यू टैब आपके सामने ऐसे कुछ टैब ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा टाइम लेता है तो ऐसे टेंशन ना ले कि हो नहीं रहा हो नहीं रहा। तो यहाँ पे थोड़ा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। ये Adani Group बहुत सारे सेक्टर में वर्क करता है, पेट्रोलियम सेक्टर में वर्क करता है, सोलर सेक्टर में वर्क करता है, ठीक है, बहुत सारे सेक्टर इसके। तो यहाँ पे ऊपर आपको एक दिख रहा है थ्री लाइन, ठीक है, मेन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको एक बटन दिख रहा है कैरियर का, तो इस कैरियर वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे कैरियर वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक नीचे ही दिख जाएगा, आप देख सकते हैं जॉब ओपनिंग का। जॉब ओपनिंग वाले बटन पे क्लिक करके चले जाना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे वापस से आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ पहले कौन कौन सी जॉब निकल रखी है, फिर मैं आपको उसका पूरा एनालिसिस करके डिटेल में बता देता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है कि बहुत सारी वैकेंसी यहाँ पे निकल रखी है। तो पहला मैं वैकेंसी लेके आ रहा हूँ वो आपका आ रहा है इंजीनियर का वैकेंसी आ रहा है, प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट आपका रहने वाला है, प्रोजेक्ट के अंदर आपकी वैकेंसी आ रखी है। तो यहाँ पे कौन कौन एलिजिबल रहेगा उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे डिप्लोमा कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, यहाँ पे बी बी टेक यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, दोनों अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा और बी बी टेक। ब्रांच यहाँ पे मेंशन नहीं की गई, कोई भी ब्रांच वाला यहाँ पे एलिजिबल है। आप सारी ब्रांच आपकी, तो आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल या कोई भी ब्रांच है तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं, ठीक है। डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन रहने वाला है और ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का आपका यहाँ पे पोजीशन रहने वाला है। दो पोजीशन आपके रहेंगे, 2022 वाले बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जॉब कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं। लोकेशन की बात करें मुंबई का रहने वाला है, ठीक है। और ऑर्गेनाइजेशन आपका रियल एस्टेट रहेगा, शेड्यूल आपका रेगुलर रहेगा, मतलब कि आपका परमानेंट जॉब रहने वाला है यहाँ पे फुल टाइम। तीन फरवरी को यहाँ पे जॉब पोस्ट हो रखा है। तो ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर करना। अप्लाई नाउ वाले बटन पे, अप्लाई ऑन वाले बटन पे क्लिक करके अप्लाई कर देना है। नेक्स्ट जो वैकेंसी लेके आ रहा हूँ आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपकी जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है सीनियर इंजीनियर का। यहाँ पे एक्सपीरियंस वाले बंदे भी एलिजिबल रहने वाले हैं, ठीक है। अगर कोई आपका भाई बहन है जिनको एक दो साल का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। सीनियर पोजीशन आपका रहने वाला है, ऑन डम आपका डिपार्टमेंट रहेगा, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस, काफी बढ़िया यहाँ पे आपका डिपार्टमेंट ये रहने वाला है। आप इसको पूरा अच्छे से देख लेना। क्वालिफिकेशन के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं फोर टू फाइव ईयर का यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के अंदर, ठीक है। Sub station operation and maintenance के अंदर इलेक्ट्रिकल अगर आपने किया है, ठीक है, या फिर पावर सिस्टम के अंदर आपने इंजीनियरिंग कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। लोकेशन की बात करें आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन आपका यहाँ पे वाइंड का रहने वाला है, वाइंड ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस का आपका रहने वाला है। रेगुलर बेसिस पे आपका जॉब रहेगा। अगर आपको दो या तीन साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप जरूर अप्लाई करिए, क्योंकि यहाँ पे अपॉर्चुनिटी काफ़ी रहती है कि आपका सिलेक्शन चांस बढ़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जॉब आप फुल टाइम आपका परमानेंट बेसिस पे आपका जॉब रहने वाला है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक फरवरी को यहाँ पे जॉब पोस्ट हो रखा है, ठीक है। अप्लाई ऑनलाइन वाले बटन पे आपको डायरेक्टली क्लिक करना है, अप्लाई कर देना है। अगर आपको कोई भाई बहन है जिनका एक्सपीरियंस है तो उनको वीडियो शेयर कर दीजिएगा। अगला जो वैकेंसी आ रखा है वो आ रखा है इंजीनियर का वैकेंसी, आप इधर देख सकते हैं। इंजीनियरिंग सर्विस का यहाँ पे आपका डिपार्टमेंट रहने वाला जॉब कोड आप यहाँ पे पूरा अच्छे से देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पे बी बी टेक वाले और डिप्लोमा कैंडिडेट दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और डिप्लोमा के लिए आपके रहने वाला डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग और बी बी टेक वालों के लिए ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन रहेगा। बेसिकली जब इनिशियल जब हम जॉब ज्वाइन करते हैं फ्रेशर से, ठीक है, किसी टॉप एमएनसी में, तो डी टी जी टी का पोजीशन मिलता है। एंड यहाँ पे देख पा रहे हैं कि पुणे लोकेशन रहने वाला है, जॉब आपका अडानी में रहेगा, रियल एस्टेट आपका ऑर्गेनाइजेशन रहेगा, आपका रेगुलर परमानेंट बेसिस पे आपका फुल टाइम जॉब आपका रहने वाला है। अप्लाई ऑनलाइन वाले बटन पे क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना है। नेक्स्ट जो वैकेंसी आ रखा है वो भी Adani Group की तरफ से यहाँ पे आ रखा है, ठीक है। यहाँ पे जो आपका रहने वाला इंजीनियरिंग सर्विस का आपका डिपार्टमेंट रहने वाला है, ठीक है, इसको भी आप फिल कर सकते हैं। अगला जो वैकेंसी आ रखा है यहाँ पे देख पा रहे हैं कि उसका जॉब कोड अलग था और इसका जॉब कोड अलग है, दोनों का जॉब कोड अलग है, तो आप इसमें भी अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। इसमें भी डिप्लोमा और बी बी टेक दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एक्सपीरियंस वालों के लिए भी वैकेंसी है, आप एक्सपीरियंस वाले बंदे उसमें चेकआउट कर सकते हैं। मैं इसका कैरियर का पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप डायरेक्टली चेकआउट करके अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसी आ रखा है वो आ रखा है, आप इधर देख सकते हैं, सीनियर इंजीनियर का वैकेंसी है। प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे वैकेंसी निकल रखा है, जॉब कोड यहाँ पे दे रखा है। तो यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक कर रखा है या फिर एम ई एम टेक कर रखा है किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर, लाइक यहाँ पे सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, अगर आपकी कोई भी ब्रांच है तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। मुंबई लोकेशन यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। एक दो साल का एक्सपीरियंस है तो बहुत बड़ी है, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप जब फॉर्म फिल कर रहे हैं, ठीक है, और एक्सपीरियंस वहाँ पे मांगे तो आपको यहाँ पे आपके अपनी इंटर्नशिप जो आपने करी है उसका एक्सपीरियंस वहाँ पे डाल देना है, ओके। यहाँ पे आपका रेगुलर परमानेंट बेसिस पे आपका जॉब रहने वाला है, फुल टाइम जॉब रहेगा। अट्ठाईस जनवरी को जॉब पोस्ट हो रखा है। अप्लाई ऑनलाइन वाले बटन पे क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मिस मत करिएगा। और अब बात करेंगे अपने अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अप्लाई ऑनलाइन वाला बटन है, इसको आपको क्लिक करना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे करना है क्या है, यहाँ पे एक नीचे बटन दे रखा है I accept, आपको इसका प्राइवेसी एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आप डिक्लाइन कर देंगे तो वापस उसी पेज पे आ जाएंगे, तो आप I accept पे क्लिक करके इसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा। एक्सेप्ट करने के बाद मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको करना क्या है। अगर आपने पहले कभी अप्लाई किया तो आपको अपना यूजर नेम पासवर्ड डालना है, लॉगिन कर लेना है, ठीक है। सिंपली आपका लॉगिन हो जाएगा। अगर आप अपना पासवर्ड या यूजर नेम भूल गए हैं तो आप इधर से नीचे से देख सकते हैं forget your user name, forget your password, आपकी मेल आईडी से आप डायरेक्टली कनेक्ट होके उधर आपका पासवर्ड और आ जाएगा।
अगर आप फर्स्ट टाइम आए, लाइक यहाँ पे पहली बार अप्लाई कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए भाई के। और यहाँ पे नीचे एक बटन दे रखा है न्यू यूजर का, तो आपको इस पर करना है क्लिक। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा। तो आपको अपना आईडी को रजिस्टर करना पड़ेगा। कैसे रजिस्टर करना है मैं आपको बता देता हूँ। यूजर नेम डालना है रैंडमली, ठीक है, पासवर्ड डालना है, ठीक है। पासवर्ड में अपर केस और लोअर केस दोनों को यूज़ करना है, दोनों करेक्टर का यूज़ करके रीटाइप कर देना पासवर्ड, ईमेल आईडी डाल देना। ईमेल आईडी देखिए वही डाले जो आपकी रिज्यूम में, सीवी में मेंशन हो। अगर आप अदर ईमेल आईडी डाल देंगे तो फिर एक अलग रह जाएगा, तो फिर दोनों को कभी पता नहीं किसी पे भी मेल आ सकता है अगर आपका सिलेक्शन होता है तो। रीटाइप ईमेल आईडी कर देना है। रजिस्टर पे क्लिक करके आपको डायरेक्टली आपका रजिस्टर हो जाना, आपका यहाँ पे डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद आपको जॉब दिखेगा, आपको अप्लाई कर देना है। फिर से कह रहा हूँ कि अगर एक्सपीरियंस मांगे तो आपको करना है कि एक्सपीरियंस की जगह आपको अपनी इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस डाल देना है, ठीक है। अच्छी अपॉर्चुनिटी, अप्लाई जरूर करिएगा, अपने अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट जॉब वैकेंसी के बारे में। नेक्स्ट जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है Jindal स्टील की तरफ से। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे अप्लाई करना है उस प्रोसेस के बारे में और कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली इसका लिंक कैरियर पेज का डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दूंगा। आप डायरेक्टली उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ टैब ओपन होएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे जाना है see openings at J S W Jindal steel world wide. तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे एक न्यू टैब आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ऐसा कुछ आपके सामने टैब ओपन होगा। तो आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एरिया इंचार्ज का वैकेंसी आ रखा है मैकेनिकल मेंटेनेंस के अंदर, ठीक है। आप इधर देख पाएंगे कि आपका जो लोकेशन रहने वाला छत्तीसगढ़ का रहने वाला, तीन फरवरी को यहाँ पे जॉब पोस्ट हो रखा है। तो चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद एक न्यू टैब आपके सामने ओपन हो जाता है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका डिपार्टमेंट रहने वाला है वो आपका प्लेट प्लांट का रहने वाला है और एट टू फिफ्टीन ईयर का, आठ से पंद्रह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया। अगर चार से छः साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बाकी आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो आपका जॉब पोस्ट हुआ है वो तीन फरवरी को यहाँ पे जॉब पोस्ट हो रखा है और रायगढ़ का आपका छत्तीसगढ़ रायगढ़ का आपका वो जॉब लोकेशन रहने वाला है। अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे आप ऊपर एक बटन देख पा रहे हैं अप्लाई फॉर दी जॉब, ये देख पा रहे हैं। तो आपको अप्लाई फॉर दी जॉब पे क्लिक करना है, डायरेक्टली अप्लाई कर देना है। यहाँ पे मैं आपको एक सही सजेशन देना चाहता हूँ, आपको directly sign in with Google के थ्रू करना है। डायरेक्टली आप इससे के थ्रू करेंगे तो आपको यहाँ पे ये सब कुछ से हट जाएंगे, ठीक है। डायरेक्टली लॉग इन कर लेना और अप्लाई कर देना, सिंपल सा प्रोसेस है। और यहाँ पे एक्सपीरियंस की जगह आपको अपना एक्सपीरियंस डाल देना है। ये उन लोगों के लिए था जो एक्सपीरियंस वालों बच्चे हैं, क्योंकि दिखाना पड़ता है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो मैसेज करते हैं अभी कि सर एक्सपीरियंस वालों के लिए जॉब नहीं लेके आते, क्योंकि मेरे को एक्सपीरियंस है दस साल का, पाँच साल का, सात साल का। तो अब से एक्सपीरियंस वालों के लिए भी जॉब आएगा, लेकिन वो लास्ट में आएगा, ठीक है। और जो फ्रेशर के लिए शुरुआत में रहेगा, क्योंकि जो फ्रेशर कम्युनिटी ज़्यादा है, एक्सपीरियंस वाले कम है।
दोनों के लिए जॉब लेके आएंगे, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी एक वीडियो लेके आऊँ जिसमें मैं आपको एम एस ऑफिस का यहाँ कोर्स करवाऊँ कैरियर ब्लास्टर वाले चैनल पे, तो कमेंट करके बताइए किस किस को कौन सा कोर्स करना है, ठीक है। अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो मैं आपके लिए हाई डिमांड जिनका रहेगा उसके लिए मैं वो कोर्स सबसे पहले डाल डाल दूंगा वहाँ पे। और सारी क्लासेस ऑनलाइन रहेगी, ऑफलाइन क्लासेस नहीं रहेगी। तो ऑनलाइन अगर ज़्यादा प्रेजेंट रहेंगे तो मैं उन बच्चों के लिए वही कोर्स लेके आऊँगा। लाइक यहाँ पे अगर आप एम एस ऑफिस का चाहते हैं तो मैं पूरा एम एस ऑफिस के लिए आपकी कोर्स लेके आऊँगा। सर्टिफिकेट तब प्रोवाइड किया जाएगा जो क्लासेस अटेंड करेगा। ऐसे नहीं कि अगर आप एक दिन क्लास अटेंड की और आप अ, अगले दिन आप क्लास अटेंड नहीं कर रहे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे बच्चे क्लासेस अटेंड करेंगे तभी आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। दूसरा, यहाँ पे अगर ऑटो कैड का चाहते हैं, आप जो भी कोर्स लिखेंगे उस कोर्स पे वीडियो आएगा, ठीक है। ज़्यादा अगर कमेंट सिमिलर हुए उन कोर्स पे लेके आएंगे वीडियो, क्योंकि जो हाई प्रोबेबिलिटी रहेगा उन कोर्स पे हम वीडियो लेके आएंगे। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए रहने वाली है। उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। नाम है कैरियर ब्लास्टर, सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पे, आपको चैनल दिख जाएगा। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनका जॉब की नीड, एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।